हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे हो और फ्रेंड्स मैं भी अच्छी हूँ। तो फ्रेंड्स, मैंने रोज़ाना की तरह एक नए दिन के साथ अपनी वीडियो की शुरुआत कर दी है। और क्या है कि आज सोमवार भी है तो मंदिर भी जाना होगा मुझे। आज मेरा फास्ट भी है तो मैं आज ना रोटी ही बना रही हूँ, आज मैं पराठा नहीं बना रही हूँ क्योंकि बच्चों ने आज मना कर दिया है, मम्मा आज पराठे नहीं बनाना, आज रोटी देना, क्योंकि ये अक्सर कर ये रोटी ही खाते हैं लंच में, ये पराठे नहीं पसंद करते हैं। वजह इनकी ये होती है दोस्तों कि इनको ठंडी चीज़ें नहीं अच्छी लगती है। ठंडी चीज़ मतलब ठंडे पराठे, तो ठंडे पराठे होने की वजह से ये पराठे नहीं लेके जाते हैं, ये हमेशा लंच में रोटी ही लेके जाते हैं। तो दोस्तों मैंने आज इनके लिए रोटी ही बनाई है, नाश्ते में भी और लंच में भी, दोनों में भी। कल इन्होंने थोड़ा सा हैवी खाना खा लिया था तो इनका मन नहीं था किसी भी मतलब प्रकार का कोई भी ऑयली ब्रेकफास्ट करने के लिए। तो मैं अभी जो ये एक रोटी खाएंगे, एक एक रोटी खाएंगे दोनों लोग, तो उनके लिए मैं दो रोटी बनाऊंगी नाश्ते के लिए और दो ही रोटी बनाऊंगी मैं इनके लंच के लिए। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर रोटी सेक दी है और रोटी में पता है मैं ऐसे ही सेकती हूँ। ऐसे सेकने से क्या होता है, रोटी ना पूरी फूल जाती है और अच्छे से, और वो सिक भी जाती है। और मुझे ना रोटी जो कच्ची कच्ची वाइट वाइट होती है वो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। जब तक दो चार जैसे फूल, हमारे यहाँ फूल बोलते हैं, फूल ना पड़े रोटी में तो क्या फ़ायदा, मतलब हमारे यहाँ बोलते हैं अगर ये नहीं होंगे तो रोटी को कच्चा बोलेंगे। तो दोस्तों मैं अपने यहाँ की तरह ही अपनी रोटियाँ सेकती हूँ क्योंकि हमारे यहाँ पर इसी टाइप से रोटी सेकी जाती है और ऐसे बनाई भी जाती है। और मेरे को एक कमी है कि मेरे को ना रोटी घुमा घुमा के नहीं बनानी आती है, पर कोई बात नहीं, जैसे भी बनानी आती है बना ही लेते हैं। तो दोस्तों मुझे जाना पड़ रहा है आज स्कूल, देखना आज मैं स्कूल जाऊंगी और देखना मैं कहाँ आई हूँ। तो ये जो जगह है इनके स्कूल वाली रास्ता है, पर क्या है कि मेरा कोई प्लान नहीं था कि मुझे आज स्कूल जाना पड़ेगा, पर मजबूरी कुछ ऐसी पड़ गई कि मुझे जाना पड़ा स्कूल। अब कहते हैं ना सुबह सुबह इतने काम होते हैं, बहुत ही ज़्यादा काम होते हैं, पर फिर भी मैंने टाइम निकाला क्योंकि हमारी ज़िम्मेदारी है, हमें करना है। अगर हमें कोई हुनर है तो उसको हमें छुपाना नहीं है, उसको करना है। मेरे हिसाब से तो हुनर है। और कुछ लोग होते हैं लेजी, जो लेजी लोग क्या होता है कि चलो कोई नहीं, और कुछ लोग डरते भी हैं। सबकी अपनी अपनी वजह होती है दोस्तों। कुछ लोग जानबूझ के नहीं करते हैं और कुछ लोग करना नहीं चाहते हैं, कुछ लोग डरते भी हैं। तो दोस्तों मेरा तो मानना यही है कि मेरे अपनी खुद की सोच यही है कि अगर मुझे कुछ आता है, देखो उसमें कोई गलती नहीं है, अगर आपको कुछ आता है तो करना चाहिए क्योंकि आप कुछ गलत नहीं कर रहे हो। तो मैं इसी वजह से मैं तो करती हूँ दोस्तों, जब मेरा मन करता है और मैं सोचती हूँ कि हाँ ये सही काम है तो मैं उस काम को करती हूँ। तो दोस्तों मैंने यहाँ बच्चों को छोड़ दिया छोड़ने के बाद में मैं अब चल देती हूँ क्योंकि बच्चों को मैंने ड्रॉप कर दिया था स्कूल पर ही। अब मैं यहाँ पे आई तो मैंने देखा कि यहाँ पे तो बहुत सारी भीड़ भी थी और बहुत सारी वैन भी खड़ी हुई थी। मैंने कहा, चलो कोई नहीं, थोड़ी देर में यहाँ रखती हूँ, क्योंकि एक मेरे जानने वाली भी इधर से आ रही थी। तो मैं कहा, चलो पहले मैं इनसे बात करती हूँ, उसके बाद में मैं आगे बढ़ूँगी। तो दोस्तों, इस तरीके से सुबह सुबह का शेड्यूल रहता है। मैं बता नहीं सकती कि सुबह का टाइम हमारे लिए कितना ज़्यादा बिज़ी होता है। घर के काम भी करना और जो अगर कोई कमी लग रही है, उसे भी हमें पूरा करना होता है। मैं ये नहीं सोचती हूँ कि नहीं, ये काम मैं नहीं करूँगी। अगर मेरे को ज़रा सा भी काम आता होगा तो मैं उसको कोशिश करती हूँ कि क्यों ना मैं इसे पूरा करूँ। कोशिश मैं पूरा करती हूँ, बस भगवान का साथ रहे मेरे साथ में तो मुझे डर नहीं है किसी चीज़ का। क्योंकि देखो, गलत हमें करना नहीं है, जो भी चीज़ है। तो इसीलिए मैं आ गई थी डरते डरते अपने बच्चों को छोड़ने के लिए। बच्चे को छोड़ने आई तो क्या है कि ना सुबह सुबह ज़्यादा भीड़ होती है तो मुझे ना कभी कभी बहुत डर लगता है स्कूटी ड्राइव करते समय। क्योंकि इतनी भीड़ होती है, पता नहीं कहीं मैं ब्रेक ले पाऊँ या नहीं ले पाऊँ मतलब दुनिया भर का सोचती हूँ मैं अपने दिमाग में दोस्तों, क्योंकि मेरे को स्कूटी अभी इतनी परफेक्ट नहीं आती है, क्योंकि मैंने कभी स्कूटी चलाई नहीं, कभी मैंने साइकिल चलाई नहीं, बस अभी सीखी है मैंने बच्चों के शौक़ में ही। जब मेरे बच्चे हुए साइकिल चलाते थे तो मैंने इनकी साइकिल पर ही साइकिल सीखी और स्कूटी जब घर में आई बच्चों के लिए कि बच्चे चला लिया करेंगे और तो तभी फिर मैंने भी ट्राई किया क्यों ना मैं सीख सकती, मैं भी तो सीख सकती हूँ स्कूटी। तो दोस्तों मैंने ऐसे ऐसे करके अपनी स्टार्टिंग की थी, वही मैं आपको बता रही हूँ। तो मैं देखी, देखो रास्ते में इतनी बड़ी बड़ी बिल्डिंग पड़ी थी तो मैंने सोचा कि चलो आप लोग को भी दिखा दूँ कि रास्ता कैसा होता है यहाँ का। अब देखो मैं घर आ गई हूँ बच्चों को छोड़ करके तो घर में देखिए क्या हाल हो रहा है, सारा सामान फैला पड़ा हुआ है, कहीं कुछ कहीं कुछ। और किचन की कंडीशन देखो इस तरीके की है, मैं सारी चीज़ें ढक कर के तो गई थी पर समेट के नहीं गई थी, क्योंकि इतना टाइम नहीं था मेरे पास में कि मैं इनको समेट पाती दोस्तों। तो इसी वजह से मैं चली गई थी, क्योंकि बच्चों का टाइम पे पहुंचना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी था। अब मैंने किचन की तो सफाई कर दी थी, अब मैं करूँगी बाहर की डस्टिंग। बाहर की डस्टिंग में क्या है, डस्टिंग हमारे डेली का काम ही होता है दोस्तों, जैसे हम हमेशा करते हैं वैसे ही मैं आज भी कर रही हूँ। तो अब तो धूल थोड़ी कम आने लगी है, पहले धूल ज़्यादा आती थी, अब कम आ गई है तो जल्दी साफ़ हो जाता है। और सुबह के टाइम में ना मैं ना पर्दे खुले ही रखती हूँ दोस्तों, पर जब हाँ डस्टिंग करने के बाद मैं बंद करती हूँ, उससे पहले बंद नहीं करूँगी। और बाकी जैसे सुबह का क्योंकि लाइट नहीं जलानी पड़ती, अगर हम पर्दे लगा देते हैं तो फिर हमें लाइट की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि अगर लाइट नहीं जलेगी तो अंधेरा रहेगा घर में, इसीलिए मुझे लाइट जलानी पड़ती है। पर मैं दिन में बिना पर्दे खोल के नहीं रहती।
लाइट ही जला लेती हूँ, बाकी सुबह शाम पर्दे खोलती हूँ बस मैं। तो दोस्तों मैंने इस तरीके से सेट कर दिए हैं अपने पर्दे भी और यहाँ की सफ़ाई, सोफ़ा की सफ़ाई सब कुछ हो चुका है। अभी क्या है कि मुझे इधर की साइड को पहुँचना है, यहाँ की तो डस्टिंग मेरी हो गई। थोड़ी सी विंडो विंडो वगैरह थी, वो मैंने उनको साफ़ कर दिया है। अभी क्या है कि ये सोफ़ा की है, इसे भी मैं साफ़ कर रही हूँ। उसके बाद में मुझे टेबल को भी रोज़ाना की तरह एक गीले कपड़े से ही पोंछना होगा, क्योंकि वो क्या होता है, सूखे कपड़े से वो ज़्यादा साफ़ नहीं होती है। तो मैं ना उसको गीले कपड़े से ही पोंछती हूँ।
यहाँ पर ना पत्ते आ जाते हैं, पेड़ के थोड़े थोड़े उड़ के हवा में आ जाते हैं। तो मैं उनको ना फिर थोड़ा कपड़े से हटा देती हूँ। जैसे तो मैं झाड़ू से भी हटाती हूँ, पर कपड़े से भी हटा देती हूँ। कभी कभी झाड़ू से नहीं अच्छे से हो पाते तो मैं ना यहाँ पर कपड़ा मार देती हूँ, डस्टिंग करते हैं और कुछ जगह ऐसी होती है जहाँ हमारा हाथ नहीं जा पाता है, फिर भी मैं स्पेशली यहाँ पर कपड़ा लेके जाती हूँ उसे पोंछने के लिए दोस्तों। तो मैंने दोस्तों यहाँ की तो सामने की मेरी डस्टिंग हो चुकी है और पसीना भी मुझे खूब अच्छा खासा आ रहा है, क्योंकि जब से मैं आई हूँ स्कूल से तब से मैं लगातार काम में लगी पड़ी हूँ ताकि मेरे सारे काम जल्दी से निपट जाएं। और नहीं तो फिर पता है ना बहुत देर हो जाएगी, क्योंकि आज मुझे मंदिर भी जाना है। आप लोग भी चलना मेरे साथ मंदिर में, मैं दिखाऊंगी आपको मंदिर का सीन कि यहाँ के हमारे बाबा जो है कहाँ पर है मंदिर हमारा। तो दोस्तों मेरी अभी सफाई चली रही है, अभी मेरी सफाई पूरी नहीं हुई है। अभी क्या है कि मुझे बीच बीच में कुछ ना कुछ लेने जाना पड़ता है, क्या कह सकते हैं। देखो जिस चीज़ की हमें ज़रूरत पड़ेगी वो तो हमें लानी ही पड़ेगी दोस्तों, क्योंकि जैसे अब मैं अकेली हूँ, कोई हो बच्चे हों तो मैं उनको बोल दूँ बेटा ये लेके आओ, पर बेटे बच्चे सब अपने अपने में बिजी हैं और वो जा चुके हैं स्कूल। तो इस टाइम पे मैं ही हूँ तो मुझे ही सारे काम निपटने हैं। और मुझे पता है सफाई करते करते लग गई थी प्यास, प्यास लगी तो फिर मैंने पानी पिया। पानी पीने के बाद मैं सारे काम हो जाते हैं, झाड़ू पोछा सब कुछ होने के बाद मैं चली जाती हूँ फ्रेंड्स नहाने के लिए। तो आज मंडे है तो मंडे मुझे सिर धुलना होता है क्योंकि आज व्रत है। वैसे तो मैं व्रत नहीं करती हूँ, पर सावन के सोमवार का मैं व्रत करती हूँ दोस्तों। तो मैं जब सिर धुल के आई, कल भी मैंने सिर धुला और आज भी मैंने सिर धुला क्योंकि आज व्रत है इस वजह से। वैसे तो मेरा हमेशा का रहता है संडे में सिर धुलने का, चाहे जैसे भी हो। तो दोस्तों मैंने सिर धुल लिया है और मैं अपने बालों को अच्छे से रगड़ रही हूँ क्योंकि जो भी इनमें पानी होगा वो अच्छे से निचुड़ तब भी जाएगा, मतलब बाल सूख तब भी जाएंगे। तो दोस्तों मैंने बाल पोंछ लिए अपने। बाल पोंछने के बाद में अब मैं करूँगी कॉम। अब कॉम क्या करूँ पता है, मन नहीं करता है मेरा अब कॉम करने का, बहुत ही ज़्यादा मेरा बाल टूटता है, अब तो कुछ ज़्यादा ही टूटने लगा है।
क्या कहते हैं, एक तो ये जो गर्मियाँ आती है ना, पसीना आता है, लोग ऐसे बोलते हैं कि पसीने की वजह से बाल टूटते हैं क्योंकि पसीने से हमारे बाल चिपक जाते हैं इस वजह से। क्या दोस्तों आपके साथ भी ऐसा होता है कि पसीने की वजह से आपके बाल टूटते हैं? बताना अगर आपके साथ ऐसा होता है। मुझे तो बड़ी टेंशन होती है, मैं सोचती हूँ कि ये सब मुझे लग रहा है मेरे साथ ही होता है। तो फ्रेंड्स इसी वजह से पता है मैंने जैसे बाल काटना स्टार्ट किया है ना यहाँ पे तो क्या हो रहा है कि बाल जैसे फ़ैन चल रहा है तो फ़ैन की वजह से वो सारे में उथल पुथल कर रहे हैं, पूरा सर्कल सर्कल बन रहा है बालों का, क्योंकि वो बाल हवा की वजह से वो नीचे गिर रहे हैं, नीचे करके वो इकट्ठे हो जाते हैं, फिर चारों ओर घूमने लग जाते हैं। मैं उनको बार बार इसलिए उठा रही हूँ कि वो कहीं और न फंस जाएँ, क्योंकि फिर बाद में वो दिक्कत करेंगे। तो मैं सोच रही हूँ जितने बाल मुझे दिखते जा रहे हैं साथ ही साथ मैं इनको इकट्ठे कर लूँ, फेंकने तो मुझे ही हैं। तो दोस्तों इसी वजह से मैं बार बार उनको इकट्ठे कर रही थी और अपने बालों को भी काट रही थी। है तो मेरे बाल छोटे से ही, तन मन से ही हैं, पहले तो बाल ठीक थे पर अब नहीं है दोस्तों। अब तो जो भी है आपके सामने ही है, आप देख ही रहे होंगे कि मेरे बाल कितने बड़े और कितने छोटे हैं, जो भी है आपके सामने ही है। और फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने बाल कॉम कर लिए हैं। बाल कॉम करने के बाद में मैं क्या करूँगी, जो भी बाल मेरे टूटे हुए हैं उन सबको मैं एक जगह इकट्ठा करूँगी, जितने भी हैं पहले और पिछले आई हूँ जब से बाल ही मिल रहे हैं मुझे देखने के लिए यहाँ पे। तो दोस्तों मैंने सारे बालों को एक साथ इकट्ठा कर लिया है। एक साथ इकट्ठा करके अब मैं इनको फेंक दूँगी। लोग तो ये भी बोलते हैं बाल भी बिक जाते हैं, ऐसे बताते हैं गाँव में ना लोग बाल भी बेचते हैं, पर यहाँ तो ऐसा कुछ भी नहीं। मैं कि मेरे तो सारे बाल बिक गए। कहते हैं मैं कि चलो कोई बात नहीं, भले ही मैं पता कभी कभी क्या सोचती हूँ कि ये बाल बिक जाते हैं लोग, मैं कि मेरे को कोई दे दे, मेरे बाल लगा दे, बिकते तो हैं वो दो चार रुपए के बताते हैं लोग, दो चार रुपए के हैं। और पता है हम कितना महँगा ट्रीटमेंट लेते हैं, हमारी जब ये प्रॉब्लम होती है हेयर फॉल, बस बता नहीं सकती कि कितना हम खर्चा कर देते हैं बालों के चक्कर में। और बालों की कीमत क्या होती है टूटने में, दो तीन रुपये या बिल्कुल कबाड़ होती है। ऐसा नहीं होना चाहिए ना, ये ये तो हमारी सुंदरता होती है बाल, पर ये वही नसीब बालों के ही होते हैं लंबे बाल। दोस्तों मेरे तो नहीं है, मैं तो बस इस बात को ही लेके बोलती हूँ काश मेरे भी अच्छे बाल होते तो ज़्यादा अच्छा होता। अब पहले तो मेरे बाल बहुत अच्छे थे, बहुत अच्छी चोटी बनती थी, सब कुछ होता था दोस्तों, पर अब तो कुछ भी नहीं है, क्योंकि जब इतने बाल टूटेंगे तो क्या होगा। तो दोस्तों यहाँ पे मेरी घर की पूजा हो गई थी। घर की पूजा होने के बाद मैं आ जाती हूँ मंदिर, और आप भी दर्शन कर लीजिए। देखो यहाँ मंदिर है हमारा, और देखो कितनी भीड़ लगी हुई है। और जिस दिन पहला सोमवार था उस दिन तो बहुत ही ज़्यादा भीड़ थी, आज तो नहीं है इतनी भीड़, जिससे मतलब जिस उस दिन तो कुछ ज़्यादा ही थी, आज नहीं है। और मैं लेट भी हो जाती हूँ, सुबह के टाइम में ना बहुत ज़्यादा भीड़ होती है, लाइन लगानी पड़ती है सुबह के टाइम में तो, पर अब इतनी भीड़ नहीं है क्योंकि मैं लेट हो गई थी। तो दोस्तों इस जब टाइम हो रहा है दस बज के तीस मिनट हो रही थी जब मैं मंदिर गई थी। क्योंकि देखो सारे काम किए हैं, फिर घर का भी, बाहर का भी तो सोचो कितनी ज़िम्मेदारी है मेरे ऊपर और मैं कैसे करती हूँ, आप भी समझो इन कामों को। तो दोस्तों मैंने सारे काम निपटा करने के बाद ही मैं आई और आई तो मैं, चलो कोई बात नहीं, भीड़ नहीं है तो मेरे लिए तो अच्छा ही है कि मैं जल्दी दर्शन करके चली जाऊँगी, क्योंकि घर पे भी जाके मुझे काम करने हैं दोस्तों। अब देखो ये है पास से आप दर्शन कर लीजिए, हर हर महादेव, हर हर शंभू, ओम श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। आप लोग भी दर्शन कर लीजिए मेरे भोले बाबा के, आप सबके भी हैं। आप पर ये हाँ मैंने इसलिए ऐसे बोला है कि ये हमारे यहाँ के भोले बाबा हैं तो मैंने इसीलिए ऐसे बोल दिया आपको। दोस्तों आप सब भी दर्शन कर लीजिए भगवान के। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। बड़ा अच्छा लगता है दोस्तों जब मैं मंदिर जाती हूँ, मुझे बड़ी खुशी होती है। पर दोस्तों टाइम निकालना पड़ता है मंदिर जाने के लिए, क्योंकि मंदिर भी दूर है, ये नहीं है कि मंदिर पास में है, तो वही चीज़ें हैं। तो दोस्तों जैसे डेली की तरह मेरी वीडियो होती है इवनिंग टू मॉर्निंग, तो मैं स्टार्ट कर देती हूँ मॉर्निंग का पहले, फिर बाद में देती हूँ मैं इवनिंग का। तो दोस्तों कल जब हमारा जो लंच हो रहा था, लंच के टाइम में मैं लंच तो आ गया था बट मैंने आपको दिखाया नहीं था कि क्या क्या आया था। तो दोस्तों मैं आज की वीडियो में आपको दिखा रही हूँ वो क्या क्या आया था, आप देख लीजिए और आप भी खा लीजिए। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और स्वादिष्ट है। और हम हम मैं नहीं बनाती हूँ, मैं बनाती हूँ जब सब लोग इकट्ठे होते हैं तब बनाती हूँ, पर ये चीज़ है अकेले में दो लोगों के लिए बनाने का मन नहीं करता है दोस्तों। तो ये है हमारी आ, क्या बोलते हैं, बाटी चोखा और दाल, ये सारी चीज़ें हैं। तो आप भी देख लीजिए किस तरीके से हम यहाँ बनाए हैं। और ये आ, मेरी फ्रेंड ने भेजे हैं हमारे लिए, मैंने नहीं बनाया इनको, कितने प्यार से भेजा है, क्योंकि गर्मी में ना ये सब करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता है मेरे लिए तो। तो दोस्तों देख लीजिए ये बाटी रखी हुई है, इधर ये सारी चीज़ें हैं, आप भी देख लो और आप भी खा लो, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो चावल भी थे, हाँ, और चावल भी हैं। आप देखो क्या क्या सामान आया। बाटी इस तरीके से बनाई हुई है। हमारे यहाँ बाटी बनती है सिंपल एकदम, क्योंकि उसके अंदर कुछ नहीं डालते हैं, सिर्फ बेसन और आटे की बनती है हमारे यहाँ। पर ये जो बाटी हैं इनके अंदर ना सत्तू भरे हुए हैं। हमारे यहाँ सत्तू को नहीं जानते हैं, हमारी तरफ सत्तू का यूज नहीं होता है। तो दोस्तों आज हमारे लिए तो ये स्पेशल बाटी हुई, क्योंकि हमने कभी सत्तू वाली बाटी नहीं खाई थी, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी थी ये। तो मैंने सोचा कि चलो मैं आप लोगों से भी बात करती हूँ इस विषय पर, तो इसीलिए मैंने आपको बताया कि आज मैंने कल क्या खाया था। कल की वीडियो में मैं नहीं बता पाई थी आपको। तो दोस्तों यहाँ पे हो चुकी हमारे सारे काम, खाना पीना हो गया। अब टाइम हो रहा है इवनिंग का, बज रहे हैं यहाँ पर छः। अब छः बजे की बात है, तो छः बजे से पहले मैंने प्रेस की थी। प्रेस करने के बाद मैं आ जाती हूँ अब कपड़ों को रखने के लिए। तो कुछ कपड़े इसमें ऐसे हैं जिनकी तह बन चुकी है, कुछ कपड़े ऐसे हैं जिनकी प्रेस हो चुकी है, मतलब तीन चार तरह के कपड़े हैं। तो दोस्तों जो प्रेस करे हुए कपड़े में हम सबके हैं, पूरे परिवार के कपड़े हैं। तो जो जो जिसके जहाँ कपड़े होंगे मैं उनको वहाँ रखूँगी दोस्तों। बच्चों के एक जगह, और इनकी एक जगह है और अपनी एक जगह है, सबका अलग अलग रहता है। हम किसी के एक दूसरे में मिक्स नहीं करते, सबका अपना सेपरेट सेपरेट है, क्योंकि बाद में दिक्कत नहीं आती है दोस्तों जब निकालने बैठते हैं तो। इसी वजह से हमने सारे सबके अलग अलग कर रखे हैं कपड़ों को। तो यहाँ मैं लगा रही हूँ कपड़ों को, मैं कि पहले इनको लगा देती हूँ, उसके बाद मैं लगाऊँगी अपने कपड़े। क्या है कि मेरे तो कपड़े कम ही होते हैं, क्योंकि मैं तो कहीं जाती नहीं हूँ, घर में ही होती हूँ, बच्चों के ही होते हैं और इनके होते हैं, बाकी और किसी के कपड़े तो नहीं है। अब ड्रेस ही हो जाती है, दो चार जोड़ी तो उनकी ड्रेस है, एक मतलब तीन पेयर होते हैं, जैसे एक वाइट, एक हाउस टी शर्ट और एक जो नॉर्मल ड्रेस, तीन तरह की बच्चों की ड्रेस होती है। तो तीनों तरीके की ड्रेस मैंने एक एक की पेयर ले रखा है, नीचे का तो ऊपर के तो मैंने ले रखे हैं दो दो। पर हाँ जब इकट्ठा करती हूँ तब लगता है कि हाँ कितने कपड़े हैं। और पता है प्रेस करते समय गर्मी भी लगती है बहुत ज़्यादा, और मैं कभी प्रेस बाहर नहीं कराती हूँ। जितने भी काम होते हैं वो मेरे खुद से ही होते हैं दोस्तों, जो मैं कर सकती हूँ, जितने मैं कर सकती हूँ वो खुद से, जो नहीं आते मुझे वो बात एक अलग है। बाकी मेरी पूरी कोशिश रहती है कि मैं पूरा काम करूँ और अच्छे से करूँ, उसी तरीके से फिर मैं अपने काम भी करती हूँ, क्योंकि मुझे भी अच्छा लगता है। ऐसा नहीं है कि मुझे अच्छा ही लगता है, मुझे अच्छा लगता है तभी मैं सारे काम इस तरीके से करती हूँ। तो दोस्तों मैंने इधर रख दिए सारे कपड़े तय बना बना करके, बच्चों के कपड़े बच्चों के पार्टीशन में रखूँगी, अपने कपड़े अपने पार्टीशन में रखूँगी। तो इस तरीके से मैंने सारे कपड़ों को सेट कर दिया है, क्योंकि कुछ कपड़े अब मैं सोच रही हूँ सुबह के लिए बच्चों के नेकर बनियान भी मैं निकाल के रख देती हूँ, क्योंकि उनको सुबह ढूँढने में बोलते हैं ना कि थोड़ा सा जल्दी होती है, क्योंकि अब तो मतलब लग रहा है अब सात ही बज गए होंगे कपड़े रखते, सात या साढ़े सात बज गए होंगे रखते रखते। तो मैं क्या अब चलो निकाल के रख देती हूँ, कोई बात नहीं, बेड पे रखे रहेंगे, क्योंकि ये जो बेड है ना हमारा खाली रहता है, या कोई नहीं बैठता है उठता है कुछ भी नहीं, सिर्फ यहाँ पे तो या तो कोई लैपटॉप या हारमोनियम वगैरह कुछ इस तरीके से, या कपड़े इस तरीके कोई काम करेगा तभी ये बेड यूज होगा, अन्यथा ये वाला बेड यूज नहीं होता है बिल्कुल भी। सब इस इस पर कुछ नहीं करते हैं, बस इसे बस ऐसे ही करते हैं, या बेटी कभी खेलती है तब इसको यूज करती है, बाकी कोई मतलब नहीं है इस पर। तो मैंने सोचा है कि चलो मैं रख देती हूँ, तो दोस्तों मैंने रख दिया है सामान को इस तरीके से, कपड़ों को सेट कर दिया है। बस ये दो चार कपड़े रखे हैं वो इनकी जो सुबह काम आएंगे। अब हो चुका है मेरा बेड बिल्कुल क्लीन, अब इस पर कोई कपड़ा नहीं है। तो दोस्तों अब बज रहे हैं हमारे साढ़े नौ, क्योंकि डिनर हो चुका था। डिनर होने के बाद में मैं काटती हूँ सुबह के लिए सब्जी। सुबह के लिए मैं सब्जी इसलिए काट रही हूँ दोस्तों, मुझे लौकी में टाइम लगेगा और लौकी काटने पर ख़राब भी नहीं होती है, इस वजह से मैं लौकी को अभी काट के रख दूँगी ताकि मुझे सुबह दिक्कत ना आए।
दिक्कत नहीं आएगी क्योंकि जैसे हम बोलते हैं ना, लौकी को काटते हैं, लौकी को पीसेस करेंगे हम छोटे छोटे अगर मेरे को पता ही है आपको कि इस तरीके से काटना नहीं आता है, मुझे ऐसे काटना आता है तो उस तरीके से काटने में ना टाइम ज़्यादा लगता है। तो इस वजह से मैंने सोचा है कि क्यों ना मैं इसको ऐसे ही कर दूँ, अभी काट लेती हूँ, शाम में काट लेती हूँ और चना की दाल भिगो दूँगी, जो कि मेरे सुबह इसमें डाल दूँगी तो बहुत अच्छी सब्ज़ी बनती है, लौकी और चना की दाल की सब्ज़ी। और ये दो आलू भी मैंने इसलिए लिए हैं कि दो आलू, पता है क्या हुआ कि ये दो आलू उस दिन मैंने आलू चेक किए थे तो सब कुछ ठीक लग रहा था। ये पता नहीं दो आलू कहाँ से फिर से ख़राब हो गए, पता नहीं क्यों ख़राब हो रहे हैं। क्या आपके भी ख़राब हो रहे हैं आलू? मेरे तो ख़राब हो रहे हैं आलू, पता नहीं क्यों, जो कि मैंने तो अभी दो चार दिन पहले ही चेक किया था। ये पता नहीं मेरी आँख से कहाँ छुपे रह गए। तो मैंने सोचा कि चलो लौकी की सब्ज़ी बनी रही है, फेंकने से तो अच्छा है कि इनको हम यूज कर लें। जो ख़राब होगा उसे मैं निकाल दूँगी और जो अच्छे होंगे मैं उनको सब्ज़ी में डाल दूँगी। तो देखिए मैंने इस तरीके से इस सब्ज़ी के पेयर कर लिए हैं, मतलब टुकड़े कर लिए हैं। टुकड़े करके ऐसे ऐसे करूँगी तो इसमें ना टाइम लगता है। अब देखो कितना टाइम लगेगा धीरे धीरे। और चक्कू होता अब तक ज़मीन पर रख के खटखट पूरा कर देती। अब मैं ऐसे काटती हूँ धीरे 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 कि इसमें लगता है टाइम। तो मैंने सोचा कि हम शाम में ही सब्ज़ी काट दूँगी तो ज़्यादा ही अच्छा रहेगा सुबह की अपेक्षा। सुबह ना बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होती है क्योंकि सुबह जानते हो कितने काम होते हैं, आप ही देखते होंगे कि सुबह का काम कितना ज़्यादा होता है। और आप लोग के साथ भी ऐसा होता है, ऐसा नहीं है कि मेरे साथ ही ऐसा है, आप सबके साथ भी भी यही होगा क्योंकि हाउस वाइफ के पास यही है ना, घर के काम करना, सबकी देख रेख करना, क्योंकि वो घर पर रहती हैं तो वही चीज़ें होती हैं। हर लेडीज़ के साथ यही होता है जो मेरे साथ हो रहा है दोस्तों। तो दोस्तों देखो यहाँ पर मेरी सब्ज़ी तो कट गई। अब सब्ज़ी कटने के बाद में जो दो आलू बता रही थी ना मैं कि उन दो आलूओं को भी मैं इसी सब्ज़ी में डालूँगी, तो मैं उन दो आलू को भी इसी सब्ज़ी में डाल रही हूँ। जो ख़राब थे उनको मैंने एक साइड कर दिया है और जो अच्छे हैं उनको मैंने एक साइड कर दिया है। अब मैं क्या करूँ, इसके छोटे छोटे पीस करूँगी, पर क्या करूँगी, इन आलू को मैं अलग रखूँगी और सब्ज़ी को अलग, कि नहीं तो वो ख़राब हो जाएंगे। तो दोस्तों बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care.